अपराधी तो अपराधी होता है, हत्या करने वाला तो हत्यारा होता है, जो हत्या किया है वो कोई नहीं बख्शा जाएगा। मुख्यमंत्री के घर के सामने हत्या हो रही है, बैंक लूटा जा रहा है।
पिछले दिनों सारण के मांझी थाना क्षेत्र के ग्राम मुबारकपुर में मुखिया पति और समर्थकों द्वारा मुर्गी फार्म में 3 युवकों की बुरी तरह से पिटाई में एक युवक की मौत और 2 युवकों के जख्मी होने की खबर थी। घटना पर परिजनों से मिलने महाराजगंज सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल पहुंचे। उन्होंने मृतक युवक के परिजनों को सांत्वना दी और न्याय का भरोसा भी दिया। वहीं 2 इलाजरत युवकों के विषय में PATNA फोन कर हॉस्पिटल से जायजा लिया और इलाज में हर संभव मदद का भरोसा दिया। इस दौरान सांसद ने कहा कि दोषी कोई भी हो बख्शे नहीं जाएंगे। उन्होंने कहा कि इस सरकार में अपराध चरम पर है, यहां आम हो या खास खुद को बचा पाना एक चुनौती होगी। मृतक के परिवार को हर संभव मदद की जाएगी, हम परिवार के साथ खड़े रहेंगे। मृतक के पिता जयप्रकाश सिंह ने बताया कि मेरे पुत्र को सोची समझी साजिश के तहत मारा गया है। साजिशकर्ता में अपराधी विजय यादव, अजय यादव, जतुल यादव और मथुरा यादव साथ ही उनके साथी सम्मिलित हैं। वहीं घायल राहुल सिंह की हालत गंभीर है और घायल विक्की सिंह रूबन अस्पताल PATNA में भर्ती है। मृतक के भाई अभिषेक सिंह ने बताया कि पुलिस प्रशासन की मिली भगत से सारे घटना को अंजाम दिया गया है। इस मौके पर सांसद के साथ मांझी पश्चिमी मंडल अध्यक्ष मुकेश कुमार सिंह, चैतनेन्द्र नाथ सिंह, युवा नेता विभूति नारायण तिवारी, जितेंद्र सिंह, गौरव सिंह, किशन, विक्की सावन इत्यादि लोग मौजूद थे। वहीं ग्रामीण अभय सिंह, ईश्वर सिंह, जसवंत सिंह, दीनबंधु सिंह, सोनू सिंह, गंगा सिंह, उदय सिंह, परमात्मा सिंह, काशीनाथ सिंह, संजय सिंह, मंटू सिंह इत्यादि भी उपस्थित थे।
सर अभी प्रशासन के लोग उस पर मौन बैठे हुए हैं, इस पर सर क्या कहना है?
नहीं, मैंने आज पुलिस के बड़े अधिकारी से मैंने बात किया है और आज के बाद मैंने बात करने के बाद मुझे जो बताया गया है कि एक अपराधी उसमें से गिरफ्तार हुआ है, लेकिन उसमें 100% जो भी अपराधी होगा, चाहे उसमें महिला है कि पुरुष है, यह नहीं, अपराधी तो अपराधी होता है, हत्या करने वाला तो हत्यारा होता है, और जो हत्या किया है वो कोई नहीं बख्शा जाएगा, वह कोई हो। कहीं नहीं लिखा है कि बड़े पद पर जो रहेंगे या वो अपराध करेंगे तो उनको माफ कर दिया जाएगा। वो कोई पद पर भी अगर होगा वह भी नहीं बख्शा जाएगा, उसके ऊपर भी कानून कार्रवाई करेगी। और यहाँ का तो जीता जागता उदाहरण है BIHAR का, मुख्यमंत्री को रहते हुए मुख्यमंत्री पद से त्याग कर करके जेल जाना पड़ा। कई एक जगहों पर ये अपराधी कोई नहीं बख्शा जाएगा, और अपराधी आज नहीं पूर्व में भी नहीं बख्शा गया है। कुछ समय भले अपने वो दाएं बाएं कर करके अपना प्रयास हाथ पैर मारने का काम करे, लेकिन अंत में उसका हाथ पैर भी मारना खत्म हो जाएगा और कानून असली रूप में काम करेगा, और जो बचाने का प्रयास अधिकारी भी करेगा वह भी नहीं बचेगा।
सर इस सरकार में अपराध चरम सीमा पर, सर इस पर क्या कहना है?
यह तो अब तो जंगल राज ही है, जंगल राज और गुंडा राज ये दोनों सामने है, तो ये राज ही वही है, तो इसमें इसका कहना क्या है, तो और दोनों जुड़ गया है इसमें। और यह सरकार तो पूरी की पूरी इस पूरे अपराध को कंट्रोल करने में फेल है।
धरती पर कुछ नहीं हो रहा है। मुख्यमंत्री के घर के सामने हत्या हो रही है, बैंक लूटा जा रहा है। आज लोगों का आना जाना और लोगों को अपने को सुरक्षित रखना दूभर हो गया है। आम और खास इसमें कोई नहीं है। जो अपराधी के हाथे लग गया वो उसकी हत्या हो या लूट हो, दोनों हो जाता है। यह घर में ही हो गया है। यह घटना मुबारकपुर की घटना तो घर में हुई है। घर के बच्चों को घर में मार करके मुआया गया है, एक प्लानिंग के तहत किया गया है और उसके बाद भी थाना बचाने का काम कर रहा है। जो उससे प्रभावित लोग हैं लिख करके दे रहे हैं, कुछ लिख रहा है, कुछ कह रहे हैं, कुछ सुन रहा है, कुछ। यह कहा गया कि बने लेडीज पर, लेडीज अपराधी होगी, लेडीज हत्या करेगी तो उसके ऊपर हत्या का केस नहीं चलेगा। वो कह रहा है कि लेडीज का नाम दे दीजिएगा तो केस खराब हो जाएगा। बचाने का इस तरीका से कुचक्र, इस तरीका से उस परिस्थिति में जिस घर के, जिस गांव के, जिस समाज के बच्चे जिस तरीका से उस एथी में चपेट में आए हैं इस अपराधियों के, हमें लगता है कि इस पर और सख्ती से कानून को काम करने के लिए मैंने अधिकारियों को कहा है। और मैं इसमें ऐसे अपराधी कभी बख्शे न जाए, इसके लिए चाहे जो भी सड़क से लेकर के सदन तक जहां भी जैसे कदम उठाना पड़ेगा उसमें उठाया जाएगा, लेकिन अपराधी को बख्शा नहीं जाएगा। मैंने पुलिस के बड़े अधिकारियों को मैंने बात किया है और बात कर करके मैंने इसको बताया है कि वैसे थाना प्रभारी को जो उस समय प्रभार में था उसको तुरंत निलंबित करिए, उसके ऊपर भी कठोर कार्रवाई करिए और कोई भी अपराधी न बचे। इसको जातीय रंग भी देने की जरूरत नहीं है, अपराधी का मैटर है और कोई अपराधी छूटे नहीं। कानून का हाथ बहुत बड़ा होता है, कानून आज तक किसी को बख्शा नहीं है। कानून ने को अगर कोई गलत भी माने ट्रैक करता है, एंगल में ले जाना चाहता है, फिर समय पर वह कानून सही रास्ते पर आ जाता है। और इसलिए इस ऐसे अपराध में कोई भी अपराधी बख्शा नहीं जाएगा।
सर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें उसको मुर्गी फार्म में जा करके उसको जमकर पिटाई की जा रही है सर।
आज तीसरा दिन हो गया सर, और तीसरा दिन भी।
उस सर अभी प्रशासन के लोग उस पर मौन बैठे हुए हैं, इस पर सर क्या कहना है?
मैंने यह तो मैंने नहीं, मैंने आज पुलिस के बड़े अधिकारी से मैंने बात किया है और आज के बाद मैंने बात करने के बाद मुझे जो बताया गया है कि एक अपराधी उसमें से गिरफ्तार हुआ है, लेकिन उसमें 100% जो भी अपराधी होगा, चाहे उसमें महिला है कि पुरुष है, यह नहीं, अपराधी तो अपराधी होता है, हत्या करने वाला तो हत्यारा होता है, और जो हत्या किया है वह कोई नहीं बख्शा जाएगा, वह कोई हो। कहीं नहीं लिखा है कि बड़े पद पर जो रहेंगे या वो अपराध करेंगे तो उनको माफ कर दिया जाएगा। वो कोई पद पर भी अगर होगा वह भी नहीं बख्शा जाएगा, उसके ऊपर भी कानून।
आई थी लेकर थोड़ा सा सपोर्ट हम लोग का जाए और यूरिन वगैरह भी आना हुआ है,
जी।
Unknown caller.
स्थिति उसकी थोड़ा सा ज़्यादा सीरियस है।
कल का अपेक्षा आज मैंने कुछ ठीक है।
तो उसको बहुत अच्छा नहीं बोल रहे, पॉजिटिव हम करीब 12 बजे उसको देखे थे, उसमें पॉजिटिव साइन में यही लगी पेशाब आ रहा था सर।
जी।
कल पेशाब बंद हो गया था तो पेशाब आना शुरू हो गया
Unknown caller.
अच्छा जी।
और वेंटिलेटर का सपोर्ट थोड़ा घटाया गया था।
अच्छा, तो पेशाब आना माने पॉजिटिव है।
हाँ, पेशाब आना तो पॉजिटिव है सर, क्योंकि पेशाब नहीं आ रहा था तो किडनी काम नहीं कर रहा था, तो हम लोग उसके लिए कुछ दवा ऐड किए तो उसके बाद पेशाब आना शुरू हो गया।
जी जी। अच्छा जी जी। और मैंने
तो थोड़ा सा 2-3% कह सकते हैं कि इम्प्रूवमेंट है सर, लेकिन पेशेंट थोड़ा सा और स्टेबल नहीं हो जाता है अभी एकदम
चलिए सर आप अच्छा,
तब तक तो उसको क्रिटिकल
एक दूसरा जिसको और मैंने पैर और में शायद अथी हुआ है
फ्रैक्चर था सर, उसके बारे में थोड़ा सा हम स्टेटस इसको चूंकि हम देखे थे सर आज, इसलिए हमको पूरा आइडिया था।
जी। एक खाली विशेष आग्रह है कि मैंने इसको चाहे जिस भी आप एथी लगे लगा करके इस बच्चे को बचाइए जैसे भी हो, और थोड़ा सा हाँ ध्यान, हाँ पूरा एफर्ट्स, हाँ पूरा एफर्ट्स लगा करके जो भी हो, व्यक्तिगत तौर से हम देखते हैं।
नहीं सर, पूरा एफर्ट एकदम यंग लड़का था, हम लोग पहले से ही पूरा लगाए हुए
हाँ, हमारे एथी पर जो जितना उसमें एथी लगे एफर्ट्स में कोई कमी मत छोड़िए, जैसे भी बच्चे को बचाइए आप लोग।
नहीं सर।
हाँ एक बार हाँ पूरा मेरा आग्रह माने विशेष आग्रह है कि बच्चे को बचाइए जैसे भी संभव हो। ठीक है ना?
फिर हम लोग बोला कि हाँ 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 जैसा होगा आपको रिपोर्ट देते ही रहेंगे।
हाँ हाँ, तो हाँ एक बार हमको भी सीधे सीधे संपर्क कर करके, और किसी चीज़ की एथी नहीं करना है कि हाँ पैसा अभी आया नहीं आया, वो सब की चिंता छोड़ करके एक बार थोड़ा सा करिए उसमें। ठीक है, ठीक, हाँ हाँ पूरा उसमें जो भी अंत में अगर चुकता करना होगा तो मुझे गिरवी रख करके करिए, जो जरूरत होगा हम करेंगे उस बच्चे के लिए।
नहीं एकदम सर,
ठीक, हाँ तो इसमें उसमें हाँ हाँ वो बच्चा को कैसे वो बच्चा को माने जिंदा करिए आप जो, हाँ जो।
नहीं नहीं एकदम जरूर नहीं जो लिखा है।
अपने स्टडी को दीक्षांश के साथ बनाइए स्मार्ट और बेहद आसान। दीक्षांश एडुटेक 18 फरवरी 2023 से ला रहा है Dikshansh learning app. Dikshansh learning app के माध्यम से नर्सरी से 12th तक मिलेंगे topic wise interactive video, board work, study material, doubt class, online test और आप ट्रैक कर सकते हैं अपने प्रोग्रेस रिपोर्ट। साथ ही आपको मिलेंगे फ्री डेमो क्लासेज। रजिस्टर करने के लिए विजिट कीजिए www.dikshansh.com। हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब और Facebook page को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।